हैदराबाद के हमारे दोस्तों और बुजुर्गों आज कल इलेक्शन का महौल है जी एचेमसी का इलेक्शन चल रहा है ऐसे महौल में सभी पॉलिक्टिकल पार्टीज के लीडर्स देर रात तक आप लोगों से मिल रहे हैं अपनी प्लैनिंग आपको बता रहे हैं मगर साथ में हमें पता चला है कि कुछ ऐसे भी लोग है जो हमारी शहर हैदराबाद की तरकी से जलते हैं और ऐसे लोग जो हैदराबाद की तरकी को नहीं देख पा रहे हैं वो किसी न किसी तरीके से communal issue दंगा करने के लिए कुछ न कुछ तरकीब सोच रहे हैं चाहे वो Facebook पर गलत चीज का publicity हो Twitter में कुछ पुरानी चीज़ें को मौर्फ करके डालने का बात हो या false news propaganda इन सब बातों का सहारा लेकर हैदराबाद का जो हमनोचैन है उसको वो लोग बिगारना चाहते हैं दोस्तों चुनाओ आते हैं चुनाओ जाते हैं लेकिन शहर हमेशा रहता है हम अपने शहर को नहीं हारने देंगे और किसी भी हालत में इस तरह के communal लोगों को हम सफल नहीं होने देंगे आप और हम मिलकर इन शैतानों को नंगा करके कानून के सामने रखेंगे जिससे court में उनको सजा मिले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि इस तरह का कुछ भी false propaganda अगर आप देखते हैं आप विश्वास नहीं कीजिए आप पहले पुलिस से बात करिये इस तरह के commonal लोगों के लिए ही PD Act बना है और अगर जरूरत हुआ तो इन शैतानों को PD Act के तहट हम चंचल गुड़ा भी भेजेंगे आपने और हम सबने मिलकर इस सुन्दर शहर को अपने हाथों से सवारा है सजाया है आप चाहते हैं कुछ शैतानों के हाथ इस शहर का अमंचैन बिगड़े बिलकुल नहीं हम नहीं होने देंगे ऐसा और मुझे यकीन ही नहीं आप पर पूरा भरोसा है कि इस तरह के दंगाईयों के हैलाए हुए fake news पर आप भरोसा नहीं करेंगे आप और हम मिलकर हैदराबाद का जो पर्चम है इसको और उपर ले जाना है जिससे कि यहां investment पढ़े रोजगार बढ़े और ज्यादा बड़ी बड़ी कंपनियां आएं और wealth generation हो हम और आप मिलकर हैदराबाद को बहतर से बहतर बनाएंगे यही हमारी उमीद है